इस्टुडेंट इन इस वीडियो वी विल स्टार्ट चैप्टर ट्वेल्थ ओके दशेप्टर ट्वेल्थ नीम इस मेंशुरेशन तो इसमें आपको अलग अलग टाइप के फिगर्स जो हैं ठीक है उनके बारे में हम डिस्क्राइब करेंगे फिर उनके फॉर्मले हमने मैंने एक पेज में लिख दी है ठीक है तो इनको आपको लर्न करना है ठीक है फॉर्मले बनेंगे तभी आप कोशन सॉल्व कर पाएंगे तो कुछ तो आपने प्रिवियस क्लास में पढ़े हुए हैं फर्स्ट है जैसे एरिया ओफ रेक्टेंगल यह आपने सिक्स क्लास से पढ़ बेस इंटु कर्रस्पॉनिंग एल्टिटूट्स ठीक है तो इसको ऐसे नुमेरिकल वर्स में एंटु है लिख सकते हैं या बी इंटु हैस्टू लिख सकते हैं फिर आता है एरिया ओफ ट्रेंगल भी सब जानते हैं वन अपन टू बेस इंटू हाइट होता है फिर आता है एक पुलेटर ट्रेंगल यदि एकप प्रेंगल है तो उसका एरिया क्या होता है रूट three upon four a square where a square is side square और एरिया ओफ सर्कली था फैया फल्क्वरस्कोरे आर फ़र रीडियस थिक है अब एक नया आया है थिक है यह आपका नहीं पढ़ा एससे पहले ओर एरिया ओफ trapezeum ठीक है, 1 upon 2 into height into sum of parallel lines, तो इसको numerical words में लिखा जाता है, 1 upon 2 into h, पैलर लाइन्स में एक first राली को a लेते हैं, दूसरी को b, तो इन दोनों का sum, मतलब a plus b, okay, तो clear है, इस वाले formula का बहुत यूज है, इस वाले formula का बहुत यूज है, इस वाले formula का बहुत यूज है, इस वाले formula का है, उसका area find करना है, तो यह देखिए, पहलर साइट्स यह और यह है, ठीक है, दो पहलर साइट्स है, तो a हम 8 को ले ले लेंगे, b 11 को ले ले लेंगे, और यह 6 cm इसकी height है, ठीक है, यह कितना उचा है, 6 cm, तो आप पहले लिख लीजेगा कि गिवन है, a 8 है, b 11 है, and height जो है है, वो 6 cm, फिर क्या find करना है, area of trapezium, तो area of trapezium is equal to formula क्या होता है, 1 upon 2 into h into a plus b, value पुट करोगे, h की जगे क्या है, 6, और a और b की जगे मतलब 8 plus 11, 8 plus 11 is 19, 2 से 6 को cancel किया, 2, 1, 2, 2, 3, 6, 3 into 19 किया, तो 57 cm square, क्योंकि area की unit में square आता है, ठीक है, और unit क्या चल रही है, cm तो उसका square एक, ऐसे बी वाली में देखिए, ये पहलर साइट से हैं, तो a की value 12 हो जाएगी, b की value 9 हो जाएगी, और ये height है, value आप पुट करेंगे, height के जगे 10 रखेंगे, a और b, 12 और 9 करेंगे, 12 and 9 21 हो जाएगा, 2 और 10 cancel हो रहे है, 2, 5 जा 10, फिर 5 into 21 करेंगे, तो 105 cm square, ठीक, c वाला आपका homework है, ठीक है, same मैंने ये लिख दिया है, देखिए, दो विसकी pallor sides कौन सी है, 3 and 5, ओके, ये pallor है, तो height क्या हो जाएगी, 4, ये put, put करिएगा, इसी formula में, और answer लेके आएगा, easy है क्योंकि, ठीक है, फिर question number 2, देखिए, the pallor sides of a trapezium are 9 cm and 7 cm, आपको 2 sides दे रहा है, the height, ठीक है, आपको height find करने है, तो पहले आप एक trapezium अपने से construct कर लेंगे, जैसे trapezium का shape ऐसा होता है, तो आप एक ऐसा trapezium बना लेंगे, उसमें से अपने से बता देंगे कि A9 है और B7 है, आपको ये altitude जो AO है वो निकालना है, ठीक है, height निकालनी है, और area given 80 cm, तो आप जगे रखेंगे 80, is equal to 1 upon 2, height की जगे height नहीं है, तो H, into A plus B कितना 9 और 7, 9 और 7 अपस में add होके 16 बन जाएगा, अब देखिए आप जानते हैं, जिसकी value निकालनी रहती है, उसको खाली करना पड़ता है, तो सबसे पहले 1 upon 2, 2 जो है वो divide में है, तो वहाँ जाके into में, और 16 into में है, H के साथ, तो वहाँ जाके divide में, ठीक है, अब 2 और 16 कैंसल हो रहे है, 21 जा 2, 28 जा 16, कैंसल किया, बचा 80 अपन 8, फिर 8 से 80 को कैंसल किया, तो H, तो height के आजाएगी 10 cm, कोश्य नमबर 3 में देखिए, the sum of the parallel sides of a trapezium is 25, and, मतलब अब sum दे दिया है, मतलब A और B अलग स अब से नहीं दिया है, आपको उसी का sum दे दिया है, मतलब A और B साथ में कितने है, उसकी value 25, and the area is 150 cm, then find the altitude, अब altitude find करना है, तो हमने लिखा वाई, formula, ठीक है, अब area height निकालनी है, तो area of trapezium into 2, और A upon B upon में, ठीक है, area कितना है, 150 into 2, और upon में A plus B की value क्या है, 25, ये रखा हमन ठीक है, 150 और 25 को हमने किस से cancel किया, 5 से, तो 5, 5 जा 25, और ये 30 times में गया, again 5 से cancel हो रहा है, 5 पंचा 5, 5, 6 जा 30, 6, 2 जा कितना आ जागा 12, तो height क्या आ गई, height that means altitude कितना आ गया 12 cm, okay, question number 4 में भी आई है, area of trapezium is 126 cm square, आपको area 126 है, and altitude is 6 cm, मतलब height given है आपको 6, तो find the sum of its पहल side, अब आपको वो a और b की value निकाल ली है, उनका sum की, ठीक है, तो पहले आप ऐसे arrange कर देंगे कि area 126 है, h 6 है, a और b find करना है, we know that the formula area is equal to 1 upon 2 into height into a plus b, a plus b निकालना है, तो देखिए उसको खाली करना पड़ेगा, तो उसके साथ h जो है, वो into में है, तो वहाँ जाके divide में हो 6 को मैंने 3 से cancel किया, 2 से cancel किया, 2 बन जा 2, 2 3 जा 6, अब 3 से 126 को cancel किया, तो 42 times में गया, तो a और b की value की आ गए 42 cm, इनके sum की, तो सेम आपको वैसी question number 5th और 6th भी कर लेने है, ठीक है, तो आपका ये 5th और 6th homework कर रहा है, आपको कुछ से try करना है, नहीं बनेगा तो आप बत बिल्कुल 6th, 5th तो बिल्कुल question number 4th के जैसा है, देखिए, उसका area given है, और altitude, height जो है, वो given है, 19, आपको इसका a और b निखाल ला है, a plus b, ठीक है, तो आपको ये कर लेने है, question number 7, देखिए, the difference of two pallor sides of trapezium, its field is 20 meter, and the area is 450 meter square, and its altitude is 15 meter, आपको altitude भी दिया है, then find the length of the pallor side, तो आ आपको length find करनी है, पैलर side की, ठीक है, तो हम देखिए, अपने से मानेंगे कि हमारी first वाले a, जो है, वो x है, ठीक है, और जो दूसरी उसने क्या बोला, कि वो 20, उनका difference जो है, वो कितना है, 20, तो दूसरी x minus 20 हो जाएगी, ठीक है, याद रखिएगा, हमको a और b निकालना ह है, तो हमने a को माना, कुछ भी चीज हम x लेट करते हैं, तो a को मने x माना, और दूसरी condition के लिए वो बोल रहा है, कि उनका difference, difference मतलब subtraction, कितना है 20, तो दूसरी क्या बन जाएगी, x से 20 कम है, तो x minus 20, ठीक है, हाइट तो गिवन थी 22 मीटर, और एरिया भी गिवन है 450 मीटर we know that for the formula of trapezium, यह रखा, trapezium बना दिया, value put करो, 1 upon 2, height कितनी, 22, height कितनी है, 15 है, और इधर पे height 15 है, sorry, गलत लिखाया मैंने, 15 है, तो इधर 15, a और b, a की जगे x, और b की जगे x minus 20, is equal to 450, ठीक है, अब यहाँ x और x क्या हो जाएगा, 2x minus 20, और यह 2 को divide में था, पहाँ जाए के into में किया, और यह 15 into में था, तो वहाँ जाके divide में, अब 15 से 450 को cancel किया, 30 times में गया, तो 2x minus 20 is equal to 30 into 2, 30 into 2, 60 हो गया, अभी number 20 को minus में था, वहाँ जाके plus में किया, तो 80 बन गया, अभी भी x खाली नहीं है, x के साथ 2 multiply में है, तो वहाँ जाके divide में, 2 से 80 को जब divide करेंगे, तो 40 में, that means, x जो हो किस की value थी, a, a की value आ गई 40, और b को हमने क्या माना था, x minus 20, तो 40 minus 20 क्या जाके 20, तो a और b की value आ जाएंगे, question number 8, देखिए, the length of the pallor sides are in the ratio 7, ratio 9, अब आपको जो pallor side से उनका ratio दिया है, 7, ratio 9, and its area is 960 cm, and the distance between the pallor side is 15 cm, find the length of each of the pallor side, ठीक है, अब आपको length find करनी है, same, हम तो, अब जब भी मैंने आपको बताया हुआ है, कि जब भी क्या होता है, कुछ भी चीज, sides जो है, वो ratio में given होती है, तो ratio को हम अलग-अलग ऐसे नहीं लिख सकते है, हमको इनके लिए common factor लेना पड़ता है, x, अब हम उनको अलग-अलग लिख सकते हैं, कि a की value 7x हो जाएगी, और b की value क्या हो जाएगी, 9x, ठीक है, area था 960, यह given है, height जो है, वो 15 cm given है, हम जानते हैं, formula ट्रैपेजियम का, 1 upon 2 into height into a plus b, value put करेंगे, height की जगे 15, a और b की जगे 7x plus 9x, 7x 9x कितना हो जाएगा 16, और यहाँ पर 15 multiply में था वाजा कि divide में, तो आजा कि multiply म फिर ऐसे करके आपको x की value find करनी है, तो x की value कितनी आई, 8 आएगी, ठीक है, अब यह x की value आई है, हमारा a जो है, वो कितना है, 7x, तो 7 into 8 करेंगे, तो 56 आजाएगा, और b की आए हमारा 9x, तो 9 into 8 करेंगे, तो 72 आजाएगा, तो a और b की value किया आजाएगे, 56 cm, और b की value 72 cm Q 9, देखिए, 2 pallor sites of an isosilf trapezeum are 10 cm and 20 cm, आपको 2 दी गई है, and its non pallor sites are each are equal to 13 cm, then find the area of trapezeum, तो देखिए, a और b पहले 10 or 20 है, ठीक है, और उसकी जो un-equal side है, मतलब उसकी height होगी, तीसरी वाली side, वो कितनी है, 13 cm, तो आपको find करना है, तो देखिए, इसके लिए सबसे पहले आपका पहले यह trapezium ऐसा बनेगा अब क्या करना है आपको इधर आपको बताना है कि जो AD है वो किसके पहलर है BQ के तो इनकी जब AD 13 है तो यह भी कितना हो जाएगा 13 ऐसे फिर AB देखेंगे वो पहलर किसके है DQ के तो AB और DQ बराबर हो जाएंगे तो यह कितना 15 है तो यह भी पी के बीच में देखेंगे कि कितना difference है तो 20 में से 10 को माइनस करेंगे तो कितना difference है 10 का ठीक है अब देखिए जो QO है यह तो हमारा QC आया QO जो है 10 का आधा करने पर QO है उसका हाफ है QC का आधा QO है तो जब QC 10 है तो QO कितना हो जाएका 10.2 मतला 5 हो जाएका तो यही किया हुआ 10 upon 25 ठीक है अब BO निकालने के लिए BO निकालने के लिए हम क्या लगाएंगे आपे BO कैसे निकलेगा जब हम BC में से OC को माइनस कर देंगे तो BO आ जाएगा यह ट्राइंगल है ट्राइंगल में से BC वाली साइट के OC माइनस कर देंगे तो हमारा BO आ तो हमको वाई करना है BC भी हमने निकाल के राकिए 13 और OC भी कितने निकाल लिए 5 इसका स्क्वार कर रही 169 फाइफ का स्क्वार 25 दोनों को माइनस करेंगे तो 144 ठीक है अब हाइट का स्क्वार ए तो हाइट कितनी आ जाएगी 12 144 किसका स्क्वार रूट होता है 12 का ठीक है अब हम फॉर्मिले में रखेंगे दोनों सबकी वैल्यू और एरिया आ जाएगा कितना वानेटी है कोशन नमर 10 तेकिए टू पेलर साइट्स ओफ एन आई जाएट्स निकालोगे फिर उसमें क्या लगा होगे पायता को रस्तियोरम से भी ओ निकालोगे यह है वीयो कैसे निकाल के बी-सी में से ओसी को माइनस करके सेम यह करोगे फिर हैट्स कि रखके फॉर्म्ला रखके वैल्यू आ जाएगी तो यह कोशन नमबर 9 के जैसा है ठीक है कोशन नमर 11 देखिए फाइंड दा कॉस्ट ओफ टीक है टाइलिंग दा फ्लोर ठीक है फ्लोर में हमको टाइल लगवानी है तो उसका क्या है हॉल का पहलर साइट्स पच्चिस और 60 मीटर आ जाएगा एज की वैल्यू 16 रखेंगे ए और बी बीस और पच्चिस बीस और पच्चिस जुड़के 45 हो गया तो और 16 को कैंसल करके 8 तो 8 इंटू 45 360 अब वो पोड़ रहा है कि वन मीटर की कीमत जो है न वो बता रहा है यह तो इतना बड़ा हॉल है इतने मीटर का अब वो पोड़ रहा है कि यदि वन मीटर के हॉल का वन मीटर का वो टाइल लगने का कितना रूपय लग रहा है 40 ठीक है तो कितने मीटर आये है 360 मीटर तो इनका कितना निकाएगा 360 इंटू क्या कर देंगे 40 360 इंटू 40 करेंगे तो कितना आ जाएगा 14,400 रुपय का खर्च तो यहां पर आपका सेल प्रेक्टिस 12A जो है वो कम्प्लीट है कोई डाउट है तो बताएगा और यह वाला जो चैप्टर है वो आपको अपनी फ्यर कॉपी में कॉपी में करना है ओके थैंक्यू